ऐसा कहा जाता है nothing is permanent in life. Life में कुछ भी परमानेंट नहीं होता। दुख हो गया, सुख हो गया, कुछ वक्त के लिए हमारे पास आते हैं फिर चले जाते हैं। बट मेरा एक सवाल है, क्या ये Pigmentation और डार्क स्पॉट पे वैलिड नहीं है? ये तो मानो हो गया रोमियो और जूलियट की जोड़ी, जो एक बार हमसे जुड़ गए तो जुड़ गए, इन्होंने कहीं जाना ही नहीं है। वक्त बदल जाते हैं, जज्बात बदल जाते हैं,
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
बट Pigmentation और डार्क स्पॉट है वहीं के वहीं अड़े रहते हैं। तो welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए एक Pigmentation facial at Home. अगर आप तंग आ चुके हो, बहुत ही चीज़ें यूज़ करके देख सक चुके हो, बट Pigmentation और डार्क स्पॉट है कि जाने का नाम ही नहीं लेते, तो ये फेशियल आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। स्पेशली जो अराउंड द माउथ वाली Pigmentation होती है ना, ये बहुत ज़्यादा हमें परेशान करती है और हमारे को बहुत ज़्यादा छुपाना पड़ता है इनको मेकअप के दौरान। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लो, ये रेमेडी आपके लिए अमेजिंगली वर्क करने वाली है। नो मैटर आप कितनी भी रेमेडीज फॉलो कर चुके हो, कितने भी प्रोडक्ट्स यूज़ कर चुके हो, बट ये ट्रीटमेंट उनसे ऊपर रहने वाला है और ज़्यादा रिजल्ट्स देने वाला है। इस फेशियल की एक और ख़ास बात मैं बताता हूँ, जो मार्केट वाले फेशियल होते हैं उनमें होते हैं केमिकल, जो हमारी स्किन को हल्का फुल्का नुकसान भी देते हैं। बट ये वाला फेशियल में कोई केमिकल नहीं है, आप अपनी आंखों के सामने इसको रेडी कराओगे और बेस्ट रिजल्ट्स मिलने वाले हैं आपको आपकी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग। और इस फेशियल की सबसे खास बात है, आप इसको चाहो तो हफ्ते में दो बार भी कर सकते हो, और अगर आप दो बार ने आपने इसको कर लिया ना, सिर्फ फोर यूजेज में, that is after one month, आपको इतना अमेजिंग रिजल्ट्स मिलने वाले हैं ना कि आप खुद शॉक हो जाओगे। बिफोर और आफ्टर वाला फर्क आपको मिलेगा आपकी Pigmentation रिडक्शन में। ये सिर्फ Pigmentation पे वैलिड नहीं है, डार्क स्पॉट हो गए, Pigmentation हो गई, Melasma हो गया, जो भी एक्सटर्नल रीजन में अगर आपकी स्किन में कोई भी डार्क स्पॉट या कोई भी इम्परफेक्शन है, ये हर उस चीज़ पे वर्क करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं best pigmentation facial at home. हमारे थ्री स्टेप फेशियल की शुरुआत होगी स्टेप नंबर वन के साथ, जो कि है pigmentation cleansing water. Face cleansing बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, मैं अपनी कई वीडियो पे इस बात पे फोकस कर चुका हूँ, और आपके कोई भी ट्रीटमेंट की शुरुआत फेस क्लेंजिंग के बाद ही होती है। तो हम आपके लिए रेडी करवाएंगे आज एक मैजिकल क्लेंजिंग वाटर जो आपके Pigmentation डार्क स्पॉट को फेड करने का काम करेगा। सिर्फ इजी दो इंग्रेडिएंट यूज करेंगे जो आपको आराम से आपकी किचन तक मिल जाएंगे और जो रिजल्ट्स मिलने वाले हैं वो नेक्स्ट लेवल के ही होने वाले हैं। सिर्फ दो इंग्रेडिएंट की आपको जरूरत पड़ेगी आज के Pigmentation वाटर के लिए। Ingredient number one, tomato juice. Tomato जो होता है वो रिच इन विटामिन सी होता है और हमारी स्किन की जितनी भी कमी होती है ना विटामिन सी की, उसको पूरी करता है। और विटामिन सी का सीधा सीधा मतलब है डार्क स्पॉट हटना और स्किन पे बढ़िया वाला ग्लो आना। इसके अलावा टमेटो के अंदर होते हैं बहुत से विटामिन और मिनरल्स जो हमारे फेस पे यूथफुल वाला ग्लो मेंटेन करके रखते हैं। Ingredient number two, rose water. Rose water या फिर मिल्क, आप जिस भी चीज़ के साथ कंफर्टेबल है, स्किन ज़्यादा ड्राई है तो मिल्क ले सकते हैं, वरना आप ले सकते हैं रोज़ वाटर। अब इन दोनों के कुछ फ़ायदे मैं आपको बता देता हूँ। ये दोनों हमारी स्किन को क्लिनस करने का काम करते हैं, टोन करने का काम करते हैं, मॉइस्चराइज करते हैं। अब ये जो हम आपके लिए रेडी करवा रहे हैं ये सिर्फ एक क्लिनजर नहीं है, ये क्लिनजिंग प्लस टोनिंग आपका दोनों काम हो जाएगा। आपका फेस क्लीन भी हो जाएगा, पोर्स भी टाइटन अप हो जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ कि आपको क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ने वाली है।
सबसे पहले तो ले लो आप एक ग्लास बोल, उसमें आपने डालना है दो चम्मच टमेटो जूस और दो चम्मच रोज वाटर या मिल्क, जो भी आप यूज करने वाले। प्रॉपरली बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो। आपका pigmentation क्लेंजिंग वाटर रेडी हो चुका है। अब इस वाटर को आप चाहो तो कॉटन से अपने फेस पे पूरे लगा सकते हो। प्रॉपरली सर्कुलर मोशन में इससे मसाज करना है आपने। बहुत हल्का हल्का, हमारा फेस बहुत सेंसिटिव है, आपने बहुत ज़्यादा जेंटल रहना है। सर्कुलर मोशन में मसाज करते रहो और कुछ देर के लिए लीव ऑन कर दो, एक से दो मिनट के लिए लीव ऑन कर सकते हो। फिर आपने एक फ्रेश कॉटन लेनी है और उसको प्रॉपरली वाइप ऑफ कर लेना है। जितना भी डेड स्किन बिल्डअप आपके फेस पे हुआ है ना, वो प्रॉपरली रिमूव हो जाएगा, आपके पोर्स प्रॉपरली क्लेंज हो जाएंगे और आपकी स्किन तैयार हो जाएगी नेक्स्ट लेवल वाले ट्रीटमेंट के लिए। फेस क्लेंजिंग के बाद बारी आती है स्टेप नंबर टू की, that is pigmentation clearing scrub. Exfoliation part हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हमारी जो स्किन है रेगुलरली डेड स्किन सेल्स को शेड करती है और अगर उसको नहीं हटाता जाता हमारे फेस से तो हमारे पोर्स क्लॉग हो जाते हैं, जिससे हो जाते हैं ब्रेकआउट्स और हमारा फेस डल अपेयर होता है। सिर्फ यही नहीं, जब आपके पोर्स क्लॉग होते हैं तो उसके ऊपर आप कुछ मर्जी लगा लो, आपके फेस पे उसका असर ही नहीं होगा, क्योंकि आपके पोर्स तो क्लॉग है और कोई भी चीज़ का फायदा तब होता है जब वो आपके पोर्स के अंदर जाती है, रिजल्ट वो सिर्फ तभी दिखाती है। एक्सफोलिएशन इसके अलावा हमारे फेस से टैनिंग हटाने का काम करती है, डलनेस हटाने का काम करती है और रिवील करती है क्लियर और glowing स्किन। अब हम आपको बताते हैं pigmentation क्लियरिंग स्क्रब के लिए आपको कैसे कैसे क्या क्या रेडी करने वाला है। सिर्फ दो इजी इंग्रेडिएंट की आपको जरूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले चाहिए होगा आपको दो चम्मच चीनी। चीनी जो होती है वो बहुत अच्छा एक्सफोलिएट करती है हमारे फेस पे और बहुत ज़्यादा जेंटल रहती है। जितना भी डेड स्किन होता है, ब्लैक हेड्स होता है, व्हाइट हेड्स होता है, उसको प्रॉपर्ली हटा देती है। Ingredient number two, tomato juice. हमारी आज की वीडियो का सुपर हीरो इंग्रेडिएंट है टमेटो जूस। टमेटो जूस बहुत इफेक्टिव रहता है pigmentation हटाने के लिए और रिवील करता है एक यूथफुल वाला ग्लो। सीधा आगे बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ। एक ग्लास बोल ले लो, उसमें आप डाल लो दो चम्मच चीनी और दो चम्मच टमेटो जूस। प्रॉपरली इनको मिक्स कर लो। थोड़ा सा आपको मुश्किल ज़रूर होगी, आपने अराउंड बीस सेकंड के लिए इसको लीव ऑन करना है ताकि दोनों की गुडनेस ट्रांसफर हो जाए। एंड then mix करके आपने प्रॉपरली अपने फेस पे सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। आप एक्स्ट्रा फोकस वहां कर सकते हो जहां आपके ब्लैक हेड्स ज़्यादा है, जहां आपकी pigmentation ज़्यादा है, जैसे अराउंड द माउथ हो गया या फिर आपके नोज पे हो गया, आपके फोरहेड पे हो गया, यहाँ आप एक्स्ट्रा फोकस कर सकते हो। बहुत जेंटल रहना है, सर्कुलर मोशन में मसाज करते रहो। जितना भी डेड स्किन या ब्लैक हेड है प्रॉपरली रिमूव हो जाएगा और निकल कर आएगी एक क्लियर और glowing स्किन। ये वाला स्क्रब बहुत ज़्यादा जेंटल है और आप इसको मोर ऑफन अलग से भी फॉलो कर सकते हो इस ट्रीटमेंट के अलावा भी। And finally step number three, pigmentation clearing mask. जितने भी गुडनेस आपकी स्किन को मिलेगी ना, आपको लगेगा ये बहुत है, मेरे फेस पे बढ़िया वाला ग्लो आ चुका है और यहाँ तक मुझे pigmentation कम में भी नजर आ रहा है रिजल्ट। बट वहां पे बात खत्म नहीं होती। एक फेस मास्क लगाना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी होता है। जब आप स्क्रबिंग करते हो आपके पोर्स ओपन अप हो जाते हैं, तो एक फेस मास्क उसको टाइट करने का काम करता है और मेक श्योर करता है आपकी गुडनेस लंबे समय तक सील रहे और कोई भी एक्सटर्नल इंप्योरिटीज आपकी स्किन में जल्दी नहीं जाए। सिर्फ यही नहीं, ये आपके फेशियल के ग्लो को भी लंबे समय तक लॉक करके रखेगा। सीधा आगे बढ़ते हैं इंग्रेडिएंट की तरफ कि क्या क्या चाहिए होंगे इस मैजिकल pigmentation क्लियरिंग मास्क के लिए। Ingredient number one, milk powder.
मिल्क पाउडर हमारी स्किन के लिए बहुत ही अमेजिंग रहता है, वो स्किन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग करता है और इसके साथ साथ उसके अंदर होता है लैक्टिक एसिड जो एक कमाल का क्लेंजर होता है जो डार्क स्पॉट और Pigmentation पे डायरेक्टली फोकस करता है। इंग्रेडिएंट नंबर टू, कर्ड या फिर कहें दही। दही जो होती है वो हमारे मास्क का टेक्सचर बहुत बढ़िया करती है और लम्प फ्री पेस्ट बनाने में हेल्प करती है और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज तो करती ही है। Ingredient number three, tomato juice. जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, टमेटो जूस आज का हमारा सुपर हीरो इंग्रेडिएंट है क्योंकि वो रिच इन विटामिन सी होता है और विटामिन सी बहुत अच्छा रहता है डार्क स्पॉट और Pigmentation के लिए। सीधा आगे बढ़ते हैं रेमेडी की तरफ। सीधा एक ग्लास बोल ले लो, उसमें आपने डालना है दो चम्मच मिल्क पाउडर, एक चम्मच दही, प्रॉपरली बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो। आपका मास्क कितना ज़्यादा थिक है उसके अकॉर्डिंग आपने ऐड करना है टमेटो जूस। आप एक से दो चम्मच ऐड कर सकते हो, बट आपने मेक श्योर करना है कि लम्प फ्री पेस्ट बनना चाहिए, ज़्यादा थिक भी ना हो, ज़्यादा पतला भी ना हो कि टपकना शुरू हो जाए, और इतना थिक भी ना हो कि आप लगा ही ना पाओ। अब आप एक ब्रश की हेल्प से या अपने हाथों की हेल्प से पूरे फेस पे इसको अप्लाई कर लो। आप उस एरिया पे एक थिक लेयर लगा सकते हो जहां आपकी Pigmentation ज़्यादा है, अराउंड द माउथ हो गई, चीक्स पे हो गई, या जहां जहां भी आपको Pigmentation की समस्या है वहां एक थिक सी लेयर लगाओ। 20 से 25 मिनट का टाइम दो, जैसे आपका मास्क सूखना स्टार्ट हो जाए इसको मसाज करके वॉश ऑफ कर दो। ल्यूक वार्म वाटर यूज़ करना, गर्म पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। जब आप वॉश करोगे जो ग्लो आने वाला है ना वो मैं आपको वर्ड्स में नहीं बता सकता, नेक्स्ट लेवल का ही ग्लो होने वाला है। आपको ऐसा लगेगा मैं ऐसे ही बेकार जाता था पार्लर जो इतने बढ़िया फेशियल कराता था, उसका रिजल्ट तो कुछ है ही नहीं इसके सामने। और ये रही बात ग्लो की इंस्टेंट वाले, बट रही बात Pigmentation की, विद इन टू वीक्स आपको आपकी स्किन में डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा Pigmentation और डार्क स्पॉट रिडक्शन में। इस फेशियल को आप हफ्ते में एक बार मिनिमम, और अगर आप दो बार कर लिया ना आपने तो भाई क्या कहने। और यही खत्म होता है हमारा three step treatment, but this is not it. एक सबसे जरूरी स्टेप रह गया है। आपने जब ये फेशियल कंप्लीट किया, एक सनस्क्रीन लगाना मैंडेटरी है, minimum S P F thirty, broad spectrum P A plus plus, ये इंग्रेडिएंट जरूर चेक कर लेना। मिनिमम होना चाहिए एस पी एफ थर्टी, बाकी आपकी आउटिंग के ऊपर है। सिर्फ यही नहीं, सन प्रोटेक्शन ना लगाना है, सनस्क्रीन ना लगाना, ये सबसे बड़ा रीजन होता है डार्क स्पॉट और Pigmentation का। तो वो कहा जाता है ना, prevention is better than cure. आपको सनस्क्रीन हमेशा लगानी चाहिए, कोई भी महीना हो, बारिश हो, गर्मी हो, सर्दी हो, इंडोर हो, आउटडोर हो। इसको आप अपने डेली ब्यूटी रिजीम का एक पार्ट बना लो और यकीन मानो जो एक्सटर्नल रीजन की वजह से Pigmentation या डार्क स्पॉट होते हैं ना, आपको होंगे ही नहीं। अगर आप एक बेस्ट वाली सनस्क्रीन लेने का प्लान कर रहे हैं, आप नीचे जाके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमें, हम हेल्प करेंगे आपको एक परफेक्ट सनस्क्रीन सेलेक्ट करने में आपकी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जो Pigmentation से परेशान और Best Facial ढूंढ रहे हैं, क्या पता उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो और उनकी स्किन के लिए मैजिक कर जाए। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.